हेलो बड़ी, वेल्किम टो अम्बी ट्रेनर, मैं हूँ सौरप ठाकुर, स्वागत आप सभी लोग हमारे आज के अप्रिटूट सीरीज में, हो सकते आप लोग वीडियो देख रहे होंगे यूट्यूब में, फेस्बूक में, इंस्टाग्राम में, आप चाहिए तो हमारे इस तरह के इंडिया कोई भी अप्रिटूट आता है, उसकी त्यारी कर रहे है, या फिर जॉब बनेटेट एग्जाम जैसे की SSE, Bank, Campus, या फिर इसके आलाब रेलवे, FCAT का एग्जाम, कोई भी एग्जाम, या फिर इवन GRE, GMAT as well, तो आप इस तरह के वीडियो से benefit अवेल कर सकते हैं, हमारे चैनल पर हम लोगोंने कोई के, DI, LR, वर्बल और करेंट इशूस, मैं कंटेंट डेवलेप्मेंट सेशन बोलता हूँ, डीटेल में मैंने वहां पर पोस्ट किया हुआ है, तो आप चाहाएं तो आप आप जाके देख सकते हैं, तो स्टेट अप हम लोग हैंगे, आपकी preparation को एक impetus boost जरूर मिलेगा, यह मेरा promise रा, चले, start करते हैं आज ही class, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यह रहा MBA trainer aptitude series, और आज का हमारे एजिंट है percentage, और एक है simplification, मैं दो कोशन लेने वाला हूँ, दोनों की दोनों simplification कही है, एक थोड़ा सा percentage oriented, और एक general simpl simplification है, आप देख सकते हैं, यह हमारे पास question में, यह question आपके लिए पढ़े देता हूँ, यह question पूछा के था cat 2012 में और इसके हलाव पूछा के था IFT में 2005 में, repeat और एक question अलगले exam में, एक student है, लिखा है student तुक 5 papers, तो एक student एक बच्चा है, जिसमें 5 papers दिये, 5 papers का exam दिये, where full marks, full marks were same for each paper, ठीक है, हर paper के full marks same है, okay, his marks in these papers were in the proportion of इस लड़की के जो marks है, इस proportion में, if all the subjects together, the candidate obtained, सारे के सारे subjects को का combine करके उस लड़की के marks साते है, 60%, 60% of the total marks, okay, ठीक है, then the number of papers in which उसके marks है, 50% से ज़्यादा, आपको लग रहा हो किसे आपने question क्यों दिया, दो चीज है, पहल इसरा percentage में inequality भी है, मैं personally कहीं पर भी, inequality, mod, greatest integer function, log, यह सा बात है, इसको बहुत अच्छा मानता हूँ, ठीक है, इसको मैं X पकर से बना सकते हैं, लेकिन ठीक है ना, competitive exam है, तेज बनाते हैं इसको, इस वीडियो को यहाँ पर pause करके बना, देखेगा, खुद से बनाके, और उस Marks same है, for each paper, his marks in these papers, is proportion में, तो इसकाम करते हैं, अगर full marks same है, हर इकomma करते हैं, हर एकSir पेर के, माल लेते हैं, five, कितने paper के स्रड़के ने 익्जाम दिया, five paper का, तो अगर हर एक eher paper के Marks है, hundred, तो पांच¿ पेपर's marks कितने हो गए, five hundred ह repro eh, right, तो यह हो है total marks, क्या क्या बोला मैंन अगर हर एक paper के marks same है let us suppose 100 है कितने papers दिये इस रड़के ने 5 papers दिये तो यह हो गए 500 यह 500 जो है यह है total marks 500 तो total paper के marks है total marks है papers के लेकिन इसको 500 marks नहीं मिले न इसको 500 का 60% मिला है agree करते है मतलब यह जो बच्चा है इस बच्चे को कितने marks मिला है 60% 60% किसी इसका 500 का 500 का 60% मतलब कितना हो भी 300 तो यह रहा इस लड़के को 300 marks बच्चा के सनुपात में किस proportion मिला हुआ यह रहा मतलब एक subject में उसको मिला 6x marks दूसर subject में उसको मिला 7x marks तीसरे में 8x 9x और last वाले में 10x तो अकर मैं आपसे बोलू इस लड़के को total marks कितने मिले हैं तो आप क्या बोलेंगे आप बोलेंगे न सरे सभी को add कर दीजे ना 6x plus 7x plus 8x plus 9x plus 10x is equal to आप भी बोलेंगे सरे 300 correct point यह नहीं है भी add करते हैं चलिए add करते हैं मेरे साथ add करते हैं 10 plus 9, 19 19 plus 8, 27 27 plus 7, 34 34 plus 6, 40 तो यह हो गया 4040x और यह हो गया 300 x की value आगई 7.5 agree करते हैं इस लड़के के marks कितने कितने थे? इसके marks से 6x, 7x, 8x, 9x, 10x हम से सिर्फ यह पूचा गया था ऐसे कितने papers है जिसमें इसके marks 50% से ज़ादा है एक paper में इसके marks से 6x एक paper में 7x, एक और paper में 8x एक और paper में 9x और finally इसके marks कितने 10x agree करते हैं चलिए x की value हाँ पर कितने कितने given हैं इसकी value 7.5 तो यह हो गया 6x 7.5 यह हो गया 7x 7.5 यह हो गया 8x 7.5 यह हो गया 9x 7.5 और यह हो गया 10x 7.5 देखिऑं ऐसा नहीं किए मौटिप्लाइं नहीं कर सकते हैं लेकिन हर वो चीज़ चीज़ कर सकते हैं वो कर देए ऐसा जोर रही हैं करने की जुरत नहीं नहीं अगर मुल्टिप्लाई देखिए आप वो क्लियर ली दिख रहा हो गांपे 6 x 742 और यह हो गया 3 मतला 45 यह रहा है 45 तो फर्स 6x वाले में 45 marks है यह 50% से कम है कि हां यह तो है है तो इसकी जुरत है क्या बिल्कुल जुरत नहीं है यह सारे के सारे केसे जब 7x ही आपका 50 सूपर जा रहा है तो यह हर एक केस जो होगा इसमें 50 से ज्यादा मार्स तो कितने पेपर हों कैसे एक दो तीन चार इसमें तो 50% से कम marks है उड़ा दिये से क्या answer है भी हमसे पूछा जो i7x में क्या है 7x 50% से जाधा marks और 7x 50% जाधा रहा तो बाकी में तो automatic लेगा 7 8 9 10 एक, दो, तीन, चार, क्लियर हो गया, क्या सीखा आपने, हम X लेकर बना सकते हैं, 100 लेकर बना ना, 100 लेकर बना ना, 10 लेकर बना ना, 1 लेकर बना ना, बहुत बड़ी है चीज है, तो हम लोगों ने किया कि 100 ले लिया था, हर एक subject के marks, 5 subject है तो 500 marks होगा इसके, बड़ी है, इस सवाल देखें इसी में, यह राएक और सवाल, यह especially bank SST campus, FKAT इस exam के लिए बहुत important है, हलाकि आप में से जो बच्छे MBA aspirant होंगे, उनको पता होगा, कि तकरीबन MBA के सारे exam में कभी ने कर भी इस तरह की चीज़ें आई हुई है, अब इसको ऐसे emotional के बहुत करने लग जाने है यह based है, A cube plus B cube plus C cube minus 3ABC, आप ऐसे देखेंगे तो यह भी रहा, A cube plus B cube plus C cube minus 3ABC is equals to, यह जो होता है, यह होता है, A plus B plus C, और साथ में, A square plus B square plus C square, पहले हाँ तक देखिए, A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus C, तो एक बात आई है, आपको जो गिवन है, A cube plus B cube plus C cube plus 3ABC, डिवाइड बाइ, यह चीज़ नुमेरेटर में गिवन है, डिवाइड बाइड बाइड क्या गिवन है, यह, A square plus B square plus C square minus, minus AB minus BC minus A, ultimately हमारा answer के आजएगा, हमारा answer आजएगा, A plus B plus C, तो क्या answer आजएगा, कुछ करना नहीं है, सिर्फ add कर देना है, 243 plus 257 plus 500, यह तो हमारा A plus B plus C है, 243 plus 257 plus 500, add कर देंगे, आपका answer आजएगा, 1000, 1000, so what is the answer, बिलकुल ध्यान रखे है, competitive exam को, बहुत famous question है, AQ plus BQ plus C cube minus 3 ABC is equals to ABC, मुदब A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus C, very very famous, तो आप में से जो ही बच्चे MBA के exam देने वाले हैं, यह वैसे CAT में पहले बहुत सालों पहले पूचावा question है, अब तो बहुत सारे MAT, CMAT इस तरह के exam में, NMAT के exam में, NMAT में, बहुत सारे इस तरह के simplification question बनते हैं, SNAP के exam में या इस तरह की शोटे-शोटे exams के paper में, मतलब छोटे क्याने के मतलब, with all due respect, simple papers में, इसके अलबाद जितने भी bank के exam, FCAT के exam, SSC के exam, जहां पर calculation बहुत बूचते हैं, उन सभी के लिए काफी important है, fine, तो यह था हमारा आज का discussion session, मुझे बताईएगा, यहां तक आपको समझ में आए कि नी, comment box में बताईएगा, सब कुछ clear है कि नी, notes बनाते चलिएगा, साथ मेरे, और मुझे comment box में बताईएगा, अगर आपको यह और topic के इसमें आप problem face कर रहे हैं, अगर आप चाहे हैं, अगर आपको वीडियो अच्छे लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, दोस्तों के साथ, comment तो जरूर करके बताईएगा, वो सबसे important चीज़ है, comment करके बताईएगा, अगर आप किसी और topic में problem face कर रहे हैं, fine, bye bye everybody, take care.